नमस्कार। सो ये वीडियो अगेन काफ़ी लोग ना मुझको हमें मेरे को कॉल करते हैं और एक स्पेसिफिक सवाल पूछते हैं, और मेरा हमेशा ये रहता है कि जो स्पेसिफिक सवाल है जो मुझे लगता है कि बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं वो मैं आपको वीडियो में समझा दूं ताकि आपको शायद मुझे भी वो ढाई हज़ार रुपये देने ना पड़े। और सच बताऊँ मेरा भी समय बचता है, क्योंकि मैं बार बार रिपीट करता हूँ कि ढाई हज़ार और पाँच हज़ार की consultation is not our business. बाकी कंसल्टेंट तो आपसे बात ही नहीं करते और सीधा आपसे पचास हज़ार रुपये लेते हैं। ये कॉल हमने इसे रखी हुई है ताकि आप हमें परख लें, हमें जान लें एंड वाइस वर्सा। तो कई लोग पर ये मीटिंग देना कोई मेरे को बहुत ज़्यादा चाव या मेरा बिजनेस मॉडल नहीं है। तो कई लोग ना ये सवाल पूछते हैं, सर इस साल तो सीटें बहुत बढ़ रही हैं। तो ना लोग ऐसे करते हैं कि सर अगर एक लाख से एक लाख दस हज़ार सीटें हो गई तो कट ऑफ तो बहुत भयंकर गिर जाएगी, टेन परसेंट सीटें बढ़ गई हैं। तो जो सरकारी कॉलेज, प्राइवेट कॉलेज खासकर, जो लास्ट ईयर दो लाख रैंक में मिला था वो इस बार ढाई लाख रैंक में मिल जाना चाहिए। तो मैं वही समझाता हूँ और ये इस बात को बहुत ध्यान से समझिए। देखिए, जब पहली बात तो सीटें दो तरह की हम जानते हैं, सरकारी और प्राइवेट। जब सरकारी सीटें जितनी मर्जी बढ़ जाएं उसका जो impact है ना वो कुछ ही बच्चों को मिलता है, क्योंकि सरकारी पहले दो तरह से, ऑल इंडिया कोटा और स्टेट कोटा। जैसे तेलंगाना में दस कॉलेज खुलते हैं, हज़ार सीटें बढ़ती है, एक ही स्टेट में बढ़ी हज़ार सीटें, तो सबसे फ़ायदा, ज़्यादा फ़ायदा होगा उस स्टेट के बच्चों को जिनके नंबर वही ना साढ़े पाँच सौ की रेंज में थे या ऑल इंडिया रैंक पचास हज़ार की रेंज में थे, कि उनका सरकारी लास्ट ईयर तक मिस हो रहा था। तो हज़ार में से आठ सौ पचास सीटें तो तेलंगाना की है ना, और उसमें भी कैटेगरी बेनिफिट चलेंगे। तो जनरल कैटेगरी वाला या O B C, S C, S T जो भी हैं, जो सरकारी मिस कर जाते थे और सरकारी से ज़रा सी नीचे होते थे और जो प्राइवेट कॉलेज नहीं लेते थे। बिफोर मैं फर्दर एक्सप्लेन करूँ, आप एक चीज़ को समझते हैं ना, इंडिया में सीटें आज भी एक लाख दस हज़ार ही हैं, फिर भी हम हमेशा कहते हैं कि अगर वन थर्टी सेवन इस बार जनरल क्वालिफाइड और वन जीरो सेवन नॉन जनरल, तो we can guarantee you a seat even at one zero eight marks and one thirty eight marks. हाँ, उस कॉलेज की क्वालिटी और बजट पे फिर क्वेश्चन मत कीजिएगा, राइट। यही बाकी कंसल्टेंट देते हैं जो आपको सीट का वादा करते हैं। अभी क्या होता है कि जब नौ लाख बच्चे नीट क्वालिफाई करे तो नौवे लाख बच्चे को भी सीट मिल रही है, सीटें तो एक लाख दस हज़ार हैं। क्योंकि देखिए सरकारी सीट ख़त्म होने के बाद, और सरकारी सीट का मतलब है फ्री सीट, मतलब बहुत सस्ते वाली सीट। इंडिया में सरकारी कॉलेज डजेंट मीन की पढ़ाई अच्छी है। चाहे किसी बच्चे के बेचारे के छः सौ नंबर भी होते हैं, लेट्स से वो दिल्ली डोमिसाइल है और उसको सरकारी सीट नहीं मिल रही, उसको पक्का केरला मिल जाएगा, पक्का कर्नाटका स्टेट कोटा मिल जाएगा, सॉरी स्टेट वाली सीट मिल जाएगी जो सबसे सस्ते प्राइवेट है, बट वो उतना भी अफोर्ड नहीं कर सकते। उनके फैमिली इनकम ही महीने के पच्चीस हज़ार रुपये है, बच्चा ब्रिलियंट है, छः सौ नंबर ले आया। तो ऐसे कई बच्चे होते हैं जो छोड़ देते हैं, ड्रॉप करते हैं या पढ़ाई छोड़ के कोर्स चेंज कर लेते हैं। और ये बहुत सारे बच्चे होते हैं, तभी तो एक सौ अड़तीस नंबर, एक सौ आठ नंबर पर सीट मिलती है ना। मतलब तकरीबन आठ लाख बच्चे ऐसे होते हैं जिनका प्राइवेट MBBS लेने की हिम्मत नहीं होती। इसमें कोई शक, कोई डाउट नहीं बचा। आप अब यही लॉजिक हर जगह चलता है। अब आते हैं अपने मेन लॉजिक पे। तो जैसे तेलंगाना में सीटें बढ़ती हैं या उत्तर प्रदेश में जो बढ़ने की हवा लग रही है, तो सबसे ज़्यादा फ़ायदा होगा स्टेट के बच्चों को। ऑल इंडिया कोटा में तो खाली पंद्रह परसेंट सीटें आएंगी। तो ऑल इंडिया कोटा की अगर हम बात करें, जहाँ पूरा हिंदुस्तान स्ट्रगल कर रहा है, और वो ऑल इंडिया कोटा की मैं सच बताऊँ सारी सीटें दिल्ली, हरियाणा, बिहार, राजस्थान के बच्चे खा जाएंगे, क्योंकि इनके बच्चे खाली बैठे हैं। और लॉजिक समझिए, मैं हमेशा कहता हूँ these four are the most competitive states in India, Delhi, Haryana, Bihar, Rajasthan. अब दिल्ली का बच्चा है जनरल कैटेगरी का, उसको 610 नंबर पे भी दिल्ली में सीट नहीं मिलती, तो उसको वो होता है जो ऑल इंडिया कोटा की सीट लेता है लास्ट में, जैसे 599 मार्क्स वाले, मैं आसान होता है मार्क्स पे बोलना, वरना मैं हमेशा कहता हूँ ऑल इंडिया रैंक देखनी चाहिए हमेशा सीट के लिए, क्योंकि मध्य प्रदेश या महाराष्ट्र या छत्तीसगढ़ में तो वैसे ही आपको पाँच सौ सत्तर रुपये सीट मिल रही है। तो जब ऑल इंडिया कोटा में एक्स्ट्रा सीट आएगी तो ये जो पाँच सौ पचानवे वाला दिल्ली का था, हरियाणा का, बिहार का, सारी सीटें तो ये ख़त्म कर देंगे, तो वो तो वैसे ही किसी को फ़ायदा नहीं हुआ। तो ये जो बच्चे थे तो सरकारी से दो नंबर नीचे थे, वो निपटा देते सारी सीटें ऑल इंडिया कोटा की, और जो स्टेट की सीटें बढ़ी हैं वो स्टेट के बच्चे निपटा देंगे। तो वो जो प्राइवेट वाला साढ़े तीन सौ नंबर पे बैठा है उसको तो क्या फ़ायदा हुआ? सिर्फ ये फ़ायदा हो सकता है कि हाँ वो जो पाँच सौ छियानवे वाला था जो शायद प्राइवेट लेता, अब वो प्राइवेट के बदले सरकारी ले लेगा, तो वो एक प्राइवेट की सीट छोड़ दी उसने, पर वो प्रपोर्शन बहुत कम होता है, ठीक है ना। यह लॉजिक बिल्कुल ज़रूर है कि जो प्राइवेट की सीटें बढ़ती हैं फिर हम एक रेशो निकाल सकते हैं। तो भाई किसी ने बोला मेरे को सर लास्ट ईयर शारदा में अगर 200 सीटें थी, साल 250 हो गई, तो शारदा की 50 बढ़ने का मतलब ये है कि हर बंदा 50 ऊपर चला जाएगा। तो मैंने कहा बिल्कुल, that means कि तुझे अगर यूपी के कॉलेज नंबर 12 मिल रहा था तो उस पर 11 मिल जाएगा, यही तो फ़र्क पड़ेगा प्रायोरिटी क्वालिटी लिस्ट में, क्योंकि 50 से तो ऊपर जाओगे तुम। तो हम ये मान के चलते हैं एवरीथिंग रिमेन सेम, सारे बच्चे remain same, economy remain same, तो हर बच्चा 50-50 ऊपर उठ जाएगा रैंकिंग में। तो जो शारदा से अगले में आना पड़ा था जिसे उसे शारदा मिल जाएगा 50 बच्चों को, नीचे वाले 50 बच्चों को मुजफ्फरनगर मेडिकल मिल जाएगा, नीचे वाले 50 बच्चों को रोहिलाखंड मिल जाएगा, ऐसे तो चलेगा। तो 50 सीटें शारदा की बढ़ने से ऐसे नहीं होगा कि तुम्हें कृष्णा मोहन के बदले मुजफ्फरनगर मेडिकल मिल जाएगा, तुम्हें ज़्यादा सारा एक ही कॉलेज की तरक्की मिलेगी in terms of quality ranking. तो इन सब चीज़ों का ध्यान रखिए, सीटें बढ़ने से ऐसा नहीं है कि सब कुछ हो जाएगा। इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ हायर अ गुड काउंसलर, जो आपको ना काउंसलिंग प्रोसेस को लगातार जज करना पड़ेगा। मैं बार बार कह रहा हूँ, आज फैसला नहीं होता, जब असली काउंसलिंग स्टार्ट होगी, असली cut offs आने स्टार्ट होंगे, असली मेहनत तब होती है कि क्या हो रहा है। और मैं रिपीट करता हूँ, 2021 में धमाका हो गया था, मेरे एक बच्चे के 141 नंबर थे और उसको सीट मिल गई थी यूपी में राउंड वन में ही, माना बिल्कुल लास्ट वाले कॉलेज में मिली थी, पर सोचो जो मैं मान के भी नहीं चल रहा था। और यही मैं हमेशा सबको कहता हूँ, this is the right counselling. वो लोग तैयार थे साइड डोर वाली सीट लेने के लिए जो मध्य प्रदेश या कुछ डीम्ड में मिलती है। मैं कहा नहीं sir, let us wait and अगर कुछ नहीं मिलेगा तो ले लेंगे, और मिल गई तो कैसे।
तो आपको मोटा पैसा खर्च करना है अभी से ज़रूर कीजिए, बट कभी कभार ये भी होता है कि पहले एक दो राउंड काउंसलिंग में देखिए और फिर फैसला कीजिए कि हमें काउंसलिंग वाली सीट लेनी है या दूसरी सीट लेनी है। आपका दिन शुभ हो। हमसे संपर्क करना चाहते हैं, call us on 9643362320। मैं रिपीट करता हूँ, पहली फ़ोन काउंसलिंग मुझसे बात करने की फ़ीस रहती है ढाई हज़ार, फेस टू फेस मीटिंग की फ़ीस रहती है फाइव हज़ार, पाँच हज़ार। इसमें आप अपने छोटे मोटे डाउट पूछ सकते हैं और हम फंडामेंटली दूसरे को जानने और समझने के लिए मीटिंग और कॉल होती है, ताकि आप जब मेरा हमारा फुल पैकेज लें तो उससे पहले आपको मालूम हो कि हमारी क्वालिटी क्या है, और हम इस फीस को भी उस फुल पैकेज में अक्सर एडजस्ट कर देते हैं। और मैं रिपीट करता हूँ कि दिस कॉल का पर्पस होता है दूसरे को जानना, राइट। कई लोग ये भी कहते हैं सर हम आपको ना पूरे सीज़न में यही कॉल्स करते रहेंगे। मैं कहता नहीं मैम, एक इंसान को ये मीटिंग एक ही बार देते हैं, क्योंकि दिस मीटिंग में जो मैं आपसे फ़ीस ले रहा हूँ उससे बहुत ज़्यादा आपको दे रहा हूँ, राइट। तो अगर आपको मैं पूरे साल पूरे सीज़न में खाली ढाई हज़ार रुपये ले लेके आपके सारे डाउट क्लियर करता रहूँगा, फिर तो हमारा ऑफिस चलना मुश्किल हो जाएगा। तो इस चीज़ का भी ध्यान रखिए। आपका दिन शुभ हो और भगवान करे आपको जो बेस्ट पॉसिबल सीट है आपके लिए वो मिले। मैं हमेशा सबके लिए यही दुआ करता हूँ और इसी के लिए हम काम करते हैं। सबसे सबसे बेस्ट सीट दिलाना किसी भी खर्चे पे बहुत आसान है, कोई भी सीट दिलाना बहुत आसान है, लेकिन आपके जो नंबर है उस पर आपको ऑप्टिमल सीट मिले, ये दिलाना हमारा विजन होता है। आपका दिन शुभ हो, बाय बाय।